थाना संदना इलाके में करीब एक सैकड़ा गांव के लिए बीते चार माह से दहशत का पर्याय बन चुका आतंकी तेंदुआ वन विभाग के लिए किसी भूत को पकड़ने जैसा साबित हो रहा है, जो उसे पकड़ना तो दूर, उसकी परछाई भी वन विभाग के हाथ नहीं लग रही है। डीएफओ दिव्या का कहना है कि लखनऊ से आए डब्ल्यूडब्ल्यूएफ की टीम के एक्सपर्ट प्रेमचंद्र मौर्य के साथ साथ डिवीजन एवं रेंज की कई टीमें अलग अलग दिन व रात में गश्त कर रही हैं। इसके अलावा रामपुर खेवता व सिसेंडी जगदीशपुर के पास तेंदुए को पकड़ने के लिए पिंजड़े भी लगाए गए हैं, लेकिन विभाग का कोई भी हथकंडा काम नहीं आ रहा है। डीएफओ के अनुसार बीती 22 अक्टूबर के बाद से तेंदुए के ताजा पग चिन्ह तक नहीं दिखाई दिए। आपको बता दें कि इलाके में तेंदुआ देखे जाने के बीते चार माह से दहशत का माहौल है। खौफ का आलम यह है कि स्थानीय किसानों को देर तक खेतों में काम करने से भी डर लग रहा है। तेंदुए ने पहले 10 अक्टूबर को गांव रघुनाथपुर में दो बकरियों को निवाला बनाया और 17 अक्टूबर को तो क्षेत्र के लहगपुर में शौच के लिए गए 50 वर्षीय मुर्तजा को अपना शिकार बनाते हुए पेट फाड़ कर खा गया। इसके बाद गांव धरोली में तेंदुआ एक मवेशी को भी शिकार बना चुका है।
खबर आपकी, नजर हमारी। देखते रहिए eye India.